फ्रेंड्स, आज हम लोग देखने वाले हैं आर्ट एंड culture से जुड़े हुए महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों को, जो आगामी आपके लिए सभी एग्जाम में हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। आज आपका पहला प्रश्न है, महाराष्ट्र के संगीत रंगमंच का प्रसिद्ध लोक रूप कौन सा है? कौन सा प्रसिद्ध लोक रूप है आपके महाराष्ट्र के संगीत रंगमंच का? Very easy and very important. पहला ऑप्शन लावणी, दूसरा नौटंकी, तीसरा तमाशा और चौथा है आपका गाथा। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और आपको बताना है कि महाराष्ट्र का जो रंगमंच का प्रसिद्ध संगीत है वो कौन सा है, और आप सभी को पता है वो है आपका option number first Lavani. Next है बच्चों, निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली में कथा भाव हमेशा महाभारत या रामायण से लिया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको बताना इनमें से कौन सा एक ऐसा नृत्य है जिसमें जो विषय वस्तु होता है, जो थीम होता है, वो या तो महाभारत का होगा या रामायण का होगा। पहला ऑप्शन है उड़ीसी, दूसरा है भरतनाट्यम, तीसरा है कुचिपुड़ी और चौथा है मोहिनीअट्टम। ये सभी भारत के शास्त्रीय नृत्य हैं और जिसमें रामायण और महाभारत को बनाया जाता है विषय वस्तु वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कुचिपुड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कबीर हिंदी की किस स्थानीय भाषा में लिखते थे? आपको बताना है जो कबीर है इनकी भाषा कौन सी थी। ये भी एग्जाम में आया है बच्चों कि कबीर की भाषा क्या थी, कौन सी भाषा में वो लिखते थे या कौन सी भाषा में उपदेश देते थे। पहला है अवधी, दूसरा है भोजपुरी, तीसरा है ब्रजभाषा और चौथा है आपका मैथिली। देखिए आपके सामने है चार ऑप्शन और आप बहुत आसानी से बता सकते हैं कि जो कबीर हैं, हालांकि इनकी भाषा को लोग सधुक्कड़ी कहते थे, यानी कि अवधी इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा। अवधी का प्रयोग किया है इन्होंने। इनके लिए सधुक्कड़ी शब्द का भी प्रयोग किया जाता है क्योंकि ये बहुत ही आसान या कहिए साधारण शब्दों में लोगों को अपनी बातें कहते थे, जिससे लोगों को बातें आसानी से समझ में आती थी। आपको बताना है नेक्स्ट क्वेश्चन में, सितार और वीणा पर बजाए गए एक ही स्वर में किस में अंतर होता है? ये सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के हैं। आपको बताना है कि जो सितार है और वीणा है ये दोनों वाद्य यंत्र हैं, लेकिन इनके स्वरों में कौन सी चीज़ है जो अंतर करती है? पहला है तारत्व, दूसरा है गुणता, तीसरा है तारत्व और गुणता दोनों, और चौथा है इनमें से किसी में भी नहीं। आपके सामने ऑप्शन है बच्चों और बहुत ही शानदार प्रश्न, प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन हैं तो निश्चित ही फिर से रिपीट हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, केवल और केवल गूढ़ता के आधार पर, गुणता यानी कि जो गुण है उसके आधार पर। एक ही स्थान पर लगने वाले दो महाकुंभ मेलों के बीच कितने वर्षों का अंतराल होता है? एक ही स्थान पर जो महाकुंभ लगता है बच्चों, कुंभ की बात नहीं हो रही है, बात हो रही है महाकुंभ की, यानी कि महाकुंभ कितने वर्ष पे लगता है। सीधा सीधा क्वेश्चन ये है, छः वर्ष, दस वर्ष, बारह वर्ष या पंद्रह वर्ष। तो आप सभी को पता है कि जो महाकुंभ है ये लगता है आपका बारह वर्षों के अंतराल पर। हालांकि कुंभ का मेला तो आप यूं ही देखते हैं हर साल लगता है, लेकिन महाकुंभ एक स्थान पर बारह वर्ष के अंतराल पर या बारह वर्ष पर लगता है। निम्नोक्त में से कौन हिंदुस्तानी शास्त्रीय वाद्य संगीत में सुविख्यात हैं? इनमें से कौन से व्यक्ति हैं जो हिंदुस्तानी शास्त्रीय वाक संगीत में प्रसिद्ध हैं? वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, यहाँ से जब क्वेश्चन आता है तो मोस्टली गलत होता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। पहला ऑप्शन है शोभना नारायण, दूसरा है एम एस सुब्बालक्ष्मी, तीसरा है पंडित जसराज और चौथा है एम एस गोपाल कृष्णन। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और आपको देना है जवाब। शानदार प्रश्न है बच्चों, याद रखेंगे जो सही है वो है M S Subbulakshmi. Option number B बिल्कुल सही है। चंडीगढ़ का वास्तुविद ले कार्बूजिया किस देश का राष्ट्रिक था? आप सभी को मैंने पढ़ाया था कि भारत का पहला जो है शहर है जिसको बहुत ही सुंदर तरीके से डिज़ाइन किया या वैज्ञानिक ढंग से डिज़ाइन किया है, जहां प्रत्येक घर को सूर्य की रोशनी मिलती है और सड़कें समकोण पर काटती हैं एक दूसरे को। ये डिज़ाइन करने वाले व्यक्ति जो हैं ये कौन से देश के हैं? नीदरलैंड के हैं, पुर्तगाल के हैं, यूके के हैं या फ्रांस के हैं? आपको उनका देश बताना है। तो याद रखेंगे ये है आपके फ्रांस। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपके सामने, निम्नलिखित में प्रसिद्ध वायलिन वादक कौन है? आप सभी को पता है वाद्य यंत्र के बजाने वाले बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो आपको बताना है कि वायलिन को बजाने वाले कौन है इसमें। पहला ऑप्शन है professor T N Krishnan, B में है सोनल सोनल मानसिंह, सी में है परवीन सुल्ताना और डी में है अमृता शेरगिल। बताएंगे बच्चों इसमें से कौन है जो जुड़े हुए हैं आपके वायलिन वाद्य यंत्र से? तो याद रखेंगे वायलिन वाद्य यंत्र से जुड़े हुए हैं professor T N Krishnan. Option number A बिल्कुल सही है। पुष्कर मेला का आयोजन कहाँ होता है बच्चों? शानदार प्रश्न है और आयोग के द्वारा बार बार पूछा जाता है, क्योंकि ये राष्ट्रीय मेला नहीं बल्कि एक तरीके से कहें अंतर्राष्ट्रीय टाइप का हो गया, क्योंकि यहाँ पे विदेशी भी बड़े पैमाने पे आते हैं, तो बहुत ही चर्चित मेला है ये। आपको बताना है ये कौन से ज़िले में लगता है राजस्थान के। आपके सामने ऑप्शन है जोधपुर, अजमेर, जयपुर और है उदयपुर। और आप सभी को ये पता हो ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल सही है, अजमेर में लगता है पुष्कर का मेला। याद रखेंगे बच्चों अजमेर में लगता है। नेक्स्ट है यामिनी राय ने कला के किस क्षेत्र में नाम कमाया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। मूर्तिकला, संगीत, चित्रकला या है आपका नाट्यकला। तो ये तो बिल्कुल अच्छा है, बढ़िया है। आप बता सकते हैं यामिनी राय कौन से क्षेत्र से जुड़ी हुई हैं। याद रखिएगा यामिनी कृष्णमूर्ति नहीं पूछ रहा बल्कि यामिनी राय पूछ रहा है, तो याद रखिएगा यामिनी राय जुड़ी हुई है चित्रकला से। यामिनी कृष्णमूर्ति पूछता तो वो आपका हो जाता नृत्य से।
निम्नलिखित में से कौन भारतीय संगीत के ठुमरी रूप लोकप्रिय बनाने के लिए नहीं जाना जाता? यानी कि इसमें से कौन है जिन्होंने ठुमरी को लोकप्रिय नहीं बनाया है? बाकी लोगों का योगदान है ठुमरी को लोकप्रिय बनाने में। पहला ऑप्शन है तानसेन, दूसरा है अमीर खुसरो, तीसरा है वाज, नवाब वाजिद अली शाह और चौथा है सिद्धेश्वरी देवी। बताएंगे बच्चों, आप सभी के सामने है ऑप्शन और आप बता सकते हैं क्योंकि ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप सभी को पता होगा अमीर खुसरो बहुत सारी चीज़ों से जुड़े हैं। ये वाद्य यंत्र के आविष्कारक भी हैं, ये कवि भी हैं, इतिहासकार भी हैं, बहुत सारे क्षेत्र में इनको ज्ञान है, लेकिन इन्होंने ठुमरी को लोकप्रिय नहीं बनाया, इसलिए ये नहीं है। बाकी ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हैं। निम्नलिखित में से किसे विश्व कला संग्रहों का भंडार कहा जाता है? इनमें से कौन सा है जो विश्व कला जो है संग्रहों का भंडार है बच्चों? ए है भारत का राष्ट्रीय अभिलेखागार, बी है राष्ट्रीय संग्रहालय, सी है राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा और डी है सालार जंग संग्रहालय। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, इन सारी चीज़ों को बिल्कुल याद कर लीजिएगा because exam में बार बार पूछे जाते हैं, गलत ना हो इसलिए क्लास को ध्यान से देखें, रिविज़न भी करते रहें। सा आप सालार जंग संग्रहालय आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। बच्चा लोग क्लास में समय से उपस्थित रहें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन, सालार जंग संग्रहालय कहाँ स्थित है? आप जान रहे हैं ये बहुत सारी चीज़ों का संग्रह रखने वाला एक संग्रहालय है। आपको बताना ये है कहाँ पर। आपके सामने पहला ऑप्शन है हैदराबाद, दूसरा है जयपुर, तीसरा है लखनऊ और चौथा है मुंबई। बताएंगे बच्चों सालार जंग जो संग्रहालय है ये कहाँ है? ये है आपका हैदराबाद। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, जो कि तेलंगाना की राजधानी है। स्वामी नारायण मंदिर अक्षरधाम कहाँ स्थित है? ये तो बहुत आसान है बच्चों, लेकिन थोड़ा सा ध्यान से उत्तर दीजिएगा। स्वामी नारायण मंदिर कॉमा अक्षरधाम कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन है द्वारका गुजरात, दूसरा है पुरी उड़ीसा, तीसरा है मथुरा उत्तर प्रदेश, चौथा है गांधीनगर गुजरात। चार ऑप्शन आपके सामने है और आपको देना है जवाब। आपके लिए नया होगा तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी सही है, गांधीनगर गुजरात में है स्वामी नारायण मंदिर और अक्षरधाम। एक अक्षरधाम मंदिर आपके दिल्ली में भी है, लेकिन यहाँ पे दो मंदिरों का नाम पूछा है स्वामी नारायण के नाम से, तो ये आपका कहाँ पे हो जाएगा? गुजरात में। अगला क्वेश्चन भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। आपको बताना है निम्नलिखित कलाकारों और उनके कला रूपों का मेल, आपको बताना मेल करके कि कौन सा है जो सही रूप से, अच्छा नहीं, कूट की सहायता से मिलाना है बच्चों, ध्यान से मतलब जो है देखिएगा। एक तरफ आपके कलाकार हैं और दूसरी तरफ वो किस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं ये दिया हुआ है। तो पहले आप देख लीजिए कलाकारों में और कला रूप। तो इसमें आप देख रहे हैं ए में है जतिन दास, और सामने दिया है सितार। बी में है परवीन सुल्ताना, सामने दिया है चित्रकला। सी में दिया प्रदोष दास गुप्ता और सामने दिया हिंदुस्तानी संगीत, जिसे भारतीय संगीत भी कहते हैं। और चौथे में दिया यानी कि डी में उस्ताद बिस्मिल्लाह खां और इनके सामने दिया है मूर्तिकला। अब आपको बताना है कि अच्छा बिस्मिल्लाह नहीं, विलायत खां है, मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ दिया, सॉरी। तो आपको ये मिलान करना है और मिला हुआ है आपका कौन सा ये बताना है। कूट आपके सामने है ए बी सी डी और देखिए ए में है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी कि सभी सुमेलित हैं। बी में है कि आपका ए का दो, बी का तीन, सी का चार और डी का वन। और सी में देखिए कह रहा है कि ए का तीन, बी का चार, सी का दो और डी का वन। और डी में कह रहा है कि ए का चार, बी का एक और सी का थ्री और डी का जो है टू। तो आप लोग देख रहे हैं कूट भी और आपके सामने ऑप्शन भी हैं बच्चों। आप सभी को इसका जवाब देना है, सावधानी से उत्तर दीजिएगा। देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का आपको उत्तर भी देना है तो ध्यानपूर्वक दीजिएगा। और इसका जो उत्तर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जतिन दास है चित्रकारी से, परवीन सुल्ताना है हिंदुस्तानी संगीत, कंठ संगीत या भारतीय कला से या जो है भारतीय संगीत से। और आपका जो प्रदोष दास हैं ये जुड़े हुए हैं मूर्तिकला से, और जो आपके उस्ताद विलायत खां हैं ये जुड़े हुए हैं सितार से। ऑप्शन नंबर बी सही है बच्चों। एक क्वेश्चन से चार तथ्य या चार आपके फैक्ट तैयार हो गए हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा बारीकी से ध्यान देने की ज़रूरत होती है, नहीं तो कन्फ्यूज़न बहुत होता है। निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र बिना तार का होता है? इनमें से कौन सा वाद्य यंत्र है जिसमें तार नहीं होते? पहला ऑप्शन है गिटार, दूसरा है सितार, तीसरा है टेम्पेट और आपका चौथा है वायलिन। किसमें तार का प्रयोग नहीं किया जाता है बच्चों? याद रखेंगे, आप सभी को पता होगा, वायलिन में तो होता ही है, सितार में भी होता है, गिटार में भी होता है, लेकिन आपके ट्रम्पेट में तार का प्रयोग नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहतारा जिसे सितारा भी या सितार भी कहते हैं का जनक निम्नलिखित में से किसे समझा जाता है? किसे माना जाता है सितार का जन्मदाता? ऑप्शन पहला है मियाँ तानसेन, बी है बैजू बावरा, सी है अमीर खुसरो, डी है बड़े गुलाम अली खां। और इसका उत्तर तो मेरे सभी बच्चों को पता होगा क्योंकि मैं ये हिस्ट्री में भी सॉल्व कराई हूँ और आयोग का ये बहुत ही फेवरेट है। ऑप्शन नंबर सी सही है, अमीर खुसरो ने दो वाद्य यंत्रों को मिला करके सितार का आविष्कार किया था, इसलिए इन्हें सितार का आविष्कारक कहा जाता है। निम्नलिखित में से वह संगीतकार कौन है जो बधिर यानी कि बहरा था? इसमें से कौन से एक संगीतकार हैं जो कि बधिर या बहरे थे?
ए में दिया है बीथोवन एल बी, बी में दिया है बाख जे एस, सी में दिया है रिचर्ड स्ट्रॉस और डी में दिया है जे हानसन ब्रम्स। आपको बताना इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन भी आयोग के द्वारा पूछे गए हैं, आप देख सकते हैं आयोग कुछ भी पूछ सकता है, इसलिए आप लोगों को हर चीज़ पढ़ के रखना है। बीथोवन एल बी जो है ये आ, जो है बधिर या बहरे संगीतकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय विरासत की लघु चित्रकारी का विकास हुआ? कौन सा स्थान है जहाँ पे भारतीय विरासत की लघु चित्रकारी का विकास हुआ बच्चों? ए है गुलेर, बी है मेवाड़, सी है बूंदी और डी है आपका किशनगढ़। चार ऑप्शन आपके सामने है, आपको बताना है कहाँ पे लघु चित्रकारी का विकास हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ये है आपका option number D Kishangarh. Kishangarh शैली में ही भारत की मोनालिसा यानी कि बनी ठड़ी पेंटिंग भी बनाई गई है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन भी आपके लिए शानदार है। एक क्वेश्चन से आप लोगों के कई सारे फैक्ट क्लियर होने वाले हैं। तो आपके सामने ऑप्शन है बच्चों, और क्वेश्चन भी निम्नलिखित कलाकारों और उनके कला रूपों का मेल जो है मिलाइए। एक तरफ कलाकार हैं और दूसरी तरफ है कला रूप। पन्नालाल घोष क्या ये चित्रकला से जुड़े हैं? पंडित भीमसेन क्या ये कर्नाटक संगीत से जुड़े हुए हैं? क्या अंजलि इला मेनन बांसुरी वादक हैं? क्या मदुराई मणि अय्यर हिंदुस्तानी संगीत या कंठ संगीत से जुड़े हैं? अब आप लोगों ने देख लिया है, अब आपको मैं कूट दिखा दे रही हूँ, आपको बताना है। कूट देख लीजिए आपके सामने क्या दिया है। ए में दिया है कि ए का वन, बी का थ्री, सी का टू और डी का फोर। बी में दिया है ए का टू, बी का वन, सी का फोर और डी का थ्री। सी में दिया है ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन, डी का टू। डी में दिया है ए का फोर, बी का टू, सी का थ्री, डी का वन। ये थोड़ा सा शानदार प्रश्न है और एक साथ कई फैक्ट भी क्लियर होने वाले हैं। तो बच्चों मैं एक बार और भी आपको ये दिखा दे रही हूँ, आप एक बार और भी इसको देख लीजिए, फिर मैं आपको ऑप्शन दिखा दे रही हूँ कि क्या है जो सही हो जाएगा। याद रखिए ऑप्शन नंबर सी सही है, ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन और डी का टू, यानी कि आपका क्या हो जाएगा ए का देख लीजिए पन्नालाल घोष बांसुरी वादक, पंडित भीमसेन जोशी हिंदुस्तानी संगीत, अंजलि इला चित्रकला, और आपने अभी देखा भी था एक और भी महिला थी, और मदुरई मणि अय्यर ये आपके बांस जो है ये किससे जुड़े हो जाएंगे, कर्नाटक संगीत शैली। इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो गया है।
भारत में सबसे पहले निर्मित रंगीन चलचित्र कौन सा है? भारत में पहला निर्मित रंगीन जो आपका चलचित्र है वो कौन सा है? यानी कि ऐसा रंगीन जो चलता हुआ चित्र दिखाया गया है जिसमें जो चलायमान है, आपको बताना। पहला है मधुमती, दूसरा है मुगल ए आजम, तीसरा है आन और चौथा है आपका दो बीघा जमीन। बताएंगे बच्चों कौन सा ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। भारत में सबसे पहले निर्मित रंगीन चलचित्र कौन सा है? ये है आपका ऑप्शन नंबर सी आन। देखिए ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, चाहे वो I S O, P C S हो, समीक्षा अधिकारी हो, सभी काम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगला क्वेश्चन भी देखिए बहुत ही शानदार है, एक ही क्वेश्चन से आपके बहुत सारे फैक्ट क्लियर होने वाले हैं। एक तरफ कलाकार हैं और दूसरी तरफ है कलारूप। उस्ताद अलाउद्दीन खां क्या ये भरतनाट्यम से जुड़े हैं? हेमा मालिनी क्या ये सरोद वादक हैं? क्या बिरजू महाराज संतूर से जुड़े हैं? क्या आपके पंडित शिव कुमार शर्मा कथक से जुड़े हुए हैं? आप लोग एक बार फिर से देख लीजिए कलाकार और जिस रूप से जुड़े हैं। और फिर मैं आपको दिखा रही हूँ कूट। ए में है कि ए का पहला, बी का तीसरा, सी का दूसरा और डी का चौथा। बी में है ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का तीसरा और डी का वन। सी में है ए का तीन और आपका बी का टू, सी का फोर, डी का वन। डी में दिया है ए का टू, बी का वन, सी का फोर और डी का थ्री। देखिए आप लोगों को ये बताना है बच्चों, बहुत ही बढ़िया है। और आप सभी को पता होगा बिरजू महाराज किससे जुड़े हुए हैं, ये आपके होने चाहिए कथक से। बिरजू किससे जुड़े होने चाहिए? कथक से, यानी कि सी का थ्री। अगर आप देखें तो आप सभी को उत्तर मिल गया होगा, बहुत ही आसान था और एकदम एक ऑप्शन से भी आप लोग इसको ढूंढ सकते थे। तो बच्चा लोग क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो है आपका अच्छा सी का फोर, यानी कि कथक जो है ये किसका होगा? ये होगा आपका जो है आ, नाम ही भूल गया मुझे, बिरजू महाराज। बिरजू महाराज का कथक है। तो ये देखिए आपका डी में भी है और सी में भी है। तो जो सही है बच्चों वो है आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो डी है, यानी कि ए का टू, बी का वन, सी का फोर। तो इस तरह से उस्ताद अलाउद्दीन खां आपके किससे जुड़े हुए हैं? उस्ताद अलाउद्दीन खां जुड़े हुए हैं आपके सरोद से। हेमा मालिनी भरतनाट्यम, बिरजू महाराज कथक और शिव कुमार शर्मा आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है इससे जुड़े हुए, यानी कि संतूर से। इस तरह से आपके एक क्वेश्चन से चार तथ्य क्लियर हो गए हैं और इनको बार बार रिवीजन कीजिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा आते हैं।
आकाशवाणी AIR ने अपने मूल नाम इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी से काम करना कब प्रारंभ किया? आपको बताना है कि ये जो आपने फैक्ट देखे हैं, आकाशवाणी ने अपना जो मूल नाम है इंडियन ब्रॉडकास्टिंग, या यहाँ पे कास्टिंग होना चाहिए, कॉटिंग दिया है, कंपनी से काम करना कब प्रारंभ किया है बच्चों? बस आपको ईयर बताना है। आपके सामने ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है आपका 1927, दूसरा 1932, तीसरा 1936 और चौथा है 1947। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो है आपका 1927, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। वह मुख्य क्षेत्र कौन सा है जहां गरबा नृत्य प्रचलित है? आसान है, बता लेंगे आप लोग गरबा नृत्य कहाँ से जुड़ा है। महाराष्ट्र है, गुजरात है, राजस्थान है और पंजाब है। तो इसमें तो दिक्कत नहीं होना चाहिए क्योंकि इससे फैक्ट एग्जाम में बार बार आते हैं। गरबा गुजरात, गा से गरबा, गा से गुजरात। महाराष्ट्र का लावड़ी, राजस्थान का घूमर, पंजाब का आप सभी को पता है भांगड़ा, गिद्दा। मोहिनीअट्टम कहाँ का है? और ये भी बहुत आसान है, शास्त्रीय नृत्य बहुत बार पूछा गया है। मोहिनीअट्टम आपका पहला है मणिपुरी, दूसरा केरल, तीसरा कर्नाटक और चौथा है तमिलनाडु। तो इतना तो सभी को पता है कि कर्नाटक का कोई शास्त्रीय नृत्य नहीं है, मणिपुर का तो मणिपुरी है, होगा नहीं, तमिलनाडु का तो भरतनाट्यम है, तो कहाँ का हो जाएगा? केरल। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। पंडित भीमसेन जोशी के क्रियाकलाप का क्षेत्र क्या है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। पंडित भीमसेन जोशी कौन से क्षेत्र से जुड़े हुए हैं आपको ये बताना है और आपके सामने ऑप्शन है शास्त्रीय, पहला है साहित्य, दूसरा है शास्त्रीय संगीत यानी कि गायन, तीसरा है शिक्षा और चौथा है पत्रकारिता। तो इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं, आप सभी को पता है कि ये शास्त्रीय संगीत से जुड़े हुए हैं, गायन से जुड़े हुए हैं भीमसेन जोशी। लोक चित्रकला मधुबनी किस राज्य का लोकप्रिय है? आपको पता है कि ये किस राज्य में लोकप्रिय है, सभी को पता है, बहुत आसानी से बता देंगे। पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार और असम। आप सभी को पता है मधुबनी बिहार का बहुत ही फेमस लोकप्रिय पेंटिंग है और इसके नाम पे वहाँ के एक रेलवे स्टेशन का नाम भी मधुबनी रेलवे स्टेशन हो गया है। निम्नलिखित में से युद्ध संबंधी नृत्य कौन सा है? इसमें से कौन सा नृत्य है जो युद्ध से संबंधित है? पहला ऑप्शन कथकली, दूसरा मेघालय का बम्बू नृत्य, तीसरा मयूरभंज का छाऊ और चौथा है पंजाब का भांगड़ा। बताइए बच्चों कौन सा है जो युद्ध से जुड़ा हुआ है? और आप सभी को पता है इसका उत्तर, अगर नहीं पता है तो ऑप्शन नंबर सी सही है, मयूरभंज का छाऊ जो है ये आपका जुड़ा हुआ युद्ध से, बाकी युद्ध से नहीं जुड़े हुए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्रों के ऐसे संग्रह को क्या कहते हैं जिसका निवेश प्रलेखों में किया जा सकता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान से उत्तर दीजिएगा। कह रहा है कि चित्रों के ऐसे संग्रह को क्या कहते हैं जिसका प्र-, निवेश प्रलेखों में किया जा सकता है। पहला है फोटोशॉप, दूसरा है ऑटो आकृतियाँ, तीसरा है शब्द कला और चौथा है क्लिप कला। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, ध्यान से उत्तर दीजिएगा। ऑप्शन नंबर डी सही है, क्लिप कला कहते हैं जिनका प्रयोग प्रलेखों में किया जाता है। निम्नलिखित में से तंत्री वाद्य कौन सा है? तंत्री वाद्य कौन सा है आपको ये बताना है। आपके सामने है ऑप्शन, पहला मृदंगम, दूसरा तबला, तीसरा शहनाई और चौथा है संतूर। तंत्री मतलब होता है जिसमें तांत का प्रयोग किया गया है, तो आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? और ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है बच्चों, ये है आपका संतूर, क्योंकि मृदंग और तबला ये सब पीट कर बजाया जाता है, शहनाई आप सभी को पता है फूंक कर बजाया जाता है मुख से, तो संतूर होगा। गंधार कला किस काल में विकसित हुई? ये तो बता लेंगे बच्चे, बिना ऑप्शन बता लेंगे कि गंधार कला आपके कुषाण काल से जुड़ा हुआ है। गंधार कला, मथुरा कला दोनों मूर्ति कला है और दोनों को प्रश्रय दिया है कुषाणों ने, खास करके कनिष्क ने। गुरु केलुचरण महापात्र किस नृत्य शैली में निपुण हैं? आपको बताना है ये जो गुरु हैं ये कौन से शैली, नृत्य की शैली से जुड़े हैं। कथक है, उड़ीसी है, कुचिपुड़ी है और भरतनाट्यम है। बताएंगे बच्चों, ये भी आपके लिए बहुत ही शानदार प्रश्न है और ये है आपका ऑप्शन नंबर बी उड़ीसा सही, अ, सही है या उड़ीसी। गुरु केलुचरण महापात्र किस नृत्य शैली से में निपुण है? तो उड़ीसी में, Odissi very very important. Bharat की सबसे पहली बोलती फीचर फिल्म कौन सी है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, देखिए आयोग के द्वारा ये भी पूछा गया है। पहली बोलती फीचर फिल्म, ए है राजा हरिश्चंद्र, बी है आलम आरा, सी है दुनिया ना माने और डी है आदमी। तो बच्चों बताएंगे, आपके सामने ऑप्शन है और आपको मैं बताई हूँ पहली जो बोलती फिल्म है वो है आपका Alam Ara, option number B बिल्कुल सही है। निम्नलिखित कलाकारों और उनके कला रूपों का मिलान कीजिए। एक और शानदार प्रश्न आपके सामने है जिससे आप लोगों का एक ही क्वेश्चन से बहुत सारे फैक्ट क्लियर होने वाले हैं और यहाँ पे आपके कूट और ऑप्शन सब कुछ आपके सामने है। पहला ऑप्शन है संयुक्ता पाणिग्रही, क्या ये सितार से जुड़ी हैं? दूसरा है एम गोपाल कृष्ण अय्यर, क्या ये मृदंगम से हैं? तीसरा है पंडित रविशंकर, क्या ये वायलिन वादक हैं? चौथा है पालघाट मणि अय्यर कलारूप, क्या ये उड़ीसी नृत्य से जुड़े हैं? आप देखिए आपके सामने कूट है, आपको बताना है कौन सा है जो आपका सही हो जाएगा।
तो देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर देख लीजिए चौंतीस है, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कोट और ऑप्शन दोनों आपके सामने हैं। आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? ए में आप देख रहे हैं तीन दो चार एक, बी में चार तीन एक दो, सी में आपका दो चार तीन एक और डी में एक तीन दो चार। क्या है जो सही हो जाएगा? याद रखेंगे बच्चों, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। संयुक्ता जो पाणिग्रही हैं ये जुड़ी हुई है ओडिसी से। एम गोपाल कृष्ण अय्यर जो हैं ये किससे जुड़े हुए हैं बच्चों? तो ये भी याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये मृदंगम से हैं। पंडित रविशंकर जो हैं ये सितार और पालघाट मणि अय्यर जो हैं ये आपके हो जाएंगे आ, जो है। अच्छा, एक बार फिर से मैं रिपीट कर दे रही हूँ, ध्यान दीजिएगा, अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो कोई दिक्कत नहीं है। पहले का चार होगा यानी कि ए का चार, बी का तीन यानी कि वायलिन, सी का आपका एक, एक यानी कि सितार और पालघाट मणि अय्यर जो है ये हो जाएंगे मृदंगम। ऑप्शन नंबर बी सही है बच्चों। ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा दो चार बार देख लिया कीजिए ताकि आप लोगों को कन्फ्यूज़न ना हो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन से बहुत सारे फैक्ट एक साथ क्लियर हो जाते हैं। और इस तरह का एक और क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है जहां से आपके चार चार फैक्ट क्लियर होने वाले हैं। निम्नलिखित विख्यात व्यक्तियों के क्रियाकलापों के क्षेत्र और उसके विषय वस्तु जो है वो उनका जोड़ा बनाना है। एक तरफ आपके व्यक्ति हैं और दूसरी तरफ वो किस क्षेत्र से रिलेटेड है ये दिया है। आपको बताना है कौन सा ऑप्शन है जो मैच कर रहा है। थॉमस एल फ्रीडमैन क्या ये साहित्य से जुड़े हैं? जुबिन मेहता क्या यह पत्रकारिता से हैं? इस्मत चुगतई क्या ये चित्रकला से हैं? जामिनी राय, इनको यामिनी राय भी कहा जाता है, क्या ये संगीत से हैं? शानदार है आपके लिए प्रश्न और ये सारे फैक्ट आप लोगों को बार बार रिवीजन करना है बच्चों। आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? ऑप्शन और कोड सब कुछ आपके सामने है और जो सही हो जाएगा बच्चों वो है आपका option number D, Thomas L Friedman साहित्य से जुड़े हैं, जुबिन मेहता चित्रकला से जुड़े हैं, इस्मत चुगतई संगीत से जुड़े हैं और जो यामिनी राय हैं ये आपके पत्रकारिता से हैं। इसके पहले भी हम लोगों ने देखा था जामिनी राय या यामिनी राय को पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं। अच्छा, इसमें तो ऑप्शन नंबर ए बता रहा है, पैंतीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए, ए से हो जाएगा। अच्छा, ये तो हम लोगों ने देखा ही था कि जो यामिनी है ये पत्रकारिता से हैं, तो क्या यामिनी का नहीं, ये नहीं होगा, डी ही आपका ऑप्शन नंबर जो सही है, क्योंकि हमने इसके पहले ही देखा है कि पत्रकारिता से जुड़ी हुई है यामिनी, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो मैं आपको बता चुकी हूँ। इसको याद रखिएगा बच्चों, इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, कलाकारों और उनकी विशिष्ट कलाओं के जोड़े बनाएं। <coughs> एक और शानदार प्रश्न आ गया है आपके सामने।
एक तरफ कलाकार हैं, दूसरी तरफ उनका क्षेत्र है। क्या अमृता शेरगिल बांसुरी से जुड़ी हैं? क्या टी स्वामीनाथन पिल्लई कथकली से जुड़े हैं? क्या कला मंडलम कृष्णन चित्रकला से जुड़े हैं? क्या पद्मा पद्म सुब्रमण्यम भरतनाट्यम से जुड़े हैं? बताएंगे बच्चों। एक और शानदार प्रश्न आपके सामने है और ये भी आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। कूट की सहायता से उत्तर देना है। कूट आप लोगों के सामने है, तो देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। तो यहाँ पे जो है ये आपका ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये आपका डी है। देखते हैं बच्चा लोग क्या उत्तर देने वाले हैं आप लोग। तो याद रखेंगे जो सही है वो है आपका क्वेश्चन नंबर छत्तीस। देख रहे हैं हम, छत्तीस का ए ही सही होगा, ऑप्शन नंबर ए ही सही होगा, यानी कि ये ऑप्शन सही होगा। अमृता शेरगिल का यहाँ पे कुछ उल्टा पुल्टा हो गया है क्या ऑप्शन? अच्छा डी है, अच्छा ए नहीं है, इस तरह से है, तो ये ऑप्शन आपका ये सही होना चाहिए, यानी कि अमृता शेरगिल। आप सभी को पता है कि अमृता शेरगिल जो है ये किससे जुड़ी हुई है? चित्रकला से। उसके बाद टी स्वामीनाथन पिल्लई जो हैं ये जुड़े हुए हैं बांसुरी से, और कला मंडलम जो कृष्ण कृष्णन है ये जुड़े हुए हैं आपके कथकली से, और जो पद्म सुब्रमण्यम है ये जुड़े हुए हैं भरतनाट्यम से। ए ऑप्शन यहाँ पे है बाबू, ये सही है आप लोगों का, ये यहाँ पे ऐसे ही हो गया है, ये इसका सूचक है, इसको बता रहा है कि किसका क्या सही है। तो ऑप्शन नंबर जो सही है वो ए सही है, ऑप्शन नंबर ए सही है बच्चों। यामिनी कृष्णमूर्ति किस नृत्य शैली के लिए विख्यात हैं? यामिनी कृष्णमूर्ति आ गई हैं आपके सामने, आपने देखा यामिनी यामिनी राय भी हैं जो पत्रकारिता की हैं, लेकिन ये कृष्णमूर्ति हैं। आपको बताना ये किस क्षेत्र से जुड़ी हैं बच्चों? मणिपुरी है, गरबा है, भरतनाट्यम है, कथक। यामिनी कृष्णमूर्ति भरतनाट्यम की बहुत ही प्रसिद्ध नृत्यांगना है बच्चों, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी सही है। निम्नलिखित प्रसिद्ध नर्तकियों में से कौन उड़ीसी नृत्य शैली से जुड़ी हुई हैं? और ये भी आपके लिए शानदार प्रश्न बच्चों पूछा हुआ है आयोग का। पहला है संयुक्ता पाणिग्राही, दूसरा है पद्मा सुब्रमण्यम, तीसरा है सोनल मानसिंह और चौथा है माधवी जो है मुदगल। चार ऑप्शन आपके सामने है। ओडिसी लोक जो शास्त्रीय नृत्य है इससे जुड़ी हुई आपकी नृत्यांगना का नाम बताना है बच्चों, तो ये कौन हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे, पद्मा सुब्रमण्यम है, बहुत ही प्रसिद्ध आपकी ओडिसी नृत्यांगना। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान कसीदाकारी की चिकनकारी शैली के लिए प्रसिद्ध है? इसको तो आप लोग आंख बंद करके भी बता देंगे कि चिकनकारी के लिए प्रसिद्ध है, वो आपका लखनऊ है, आपका उत्तर प्रदेश का राजधानी लखनऊ है। विश्व इंडिया ही नहीं पूरे विश्व में चिकनकारी के लिए प्रसिद्ध है।
निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायन संगीत से सुवि मतलब जो है सुविख्यात रूप से जुड़े हुए हैं या सुविख्यात हैं? बताएंगे हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायन से जुड़े हुए व्यक्तित्व का नाम जो बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। शोभना नारायण है, एम एस सुब्बालक्ष्मी है, पंडित जसराज हैं और एम एस गोपाल कृष्णन। चार ऑप्शन है बच्चों। आज के क्वेश्चन बहुत ही दमदार हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें आए ना हो ये क्वेश्चन। एम एस सुब्बालक्ष्मी, आप जानते हैं आयोग अपना लेवल बहुत ही बढ़ा रहा है, इसलिए आप लोगों को भी अपना लेवल बढ़ाना होगा। वन लाइनर या ट्रेंड वाले क्वेश्चन से थोड़ा हटके डीप और नए नए क्वेश्चन को भी आप लोगों को याद करना है। बताएंगे निम्नलिखित में से चित्रकला के क्षेत्र में कौन प्रसिद्ध है? परवीन सुल्ताना है, प्रोफेसर टी एन कृष्णन है, सी में राम किंकर है और डी है राजा रवि वर्मा। आपके सामने है ऑप्शन बच्चों, बताएंगे कौन है जो चित्रकला के क्षेत्र में प्रसिद्ध है। ये है राजा रवि वर्मा जो चित्रकला के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं। फिर से आ गया है आपके सामने कूट और ऑप्शन, एक तरफ है लोक शैली और दूसरी तरफ है राज्य। कौन से राज्य में कौन सी लोक शैली जो है प्रसिद्ध है ये बताना है बच्चों। आपके सामने पहला ऑप्शन है ए हीर गीत, ये कौन से राज्य का है? भटियाली गीत है, गरबा नृत्य है, रास नृत्य है। ये तो बहुत आसान है बच्चों, आप लोगों के लिए बहुत आसान है। फोर्टी टू नंबर का जो क्वेश्चन है, आप देखिए कूट भी देख लीजिए और कूट देखने के बाद उत्तर दे दीजिए, बहुत आसानी से आप लोग बता सकते हैं, इसमें तो दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होने वाला आप सभी को। तो आप सभी को पता है कि आपका जो सही हो जाएगा वो क्या सही हो जाएगा। जो आपका हीर गीत है ये पंजाब से होगा, जो आपका भटियाली है ये बंगाल से होगा, गरबा गुजरात से, रास उत्तर प्रदेश से। इस तरह से आपका जो ऑप्शन सही होगा वो कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी सही होना चाहिए। देख लीजिए आपका सी का फोर और डी का सी, ये आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो आपका सी ऑप्शन सही है बच्चों। टू वन फोर थ्री याद रखेंगे। इस तरह से आपके चार जो फैक्ट है वो क्लियर हो गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक महान कर्नाटक संगीतकार नहीं है? इसमें से कौन सा है जो महान कर्नाटक संगीतकार नहीं है? स्वाति तरुनाल, विष्णु दिगंबर पलुस्कर, मधु स्वामी दीक्षित और आपका श्यामा शास्त्री। चार ऑप्शन आपके सामने है बच्चों, आपको बताना है कि कौन है जो एक महान कर्नाटक संगीतकार नहीं है, और जो महान कर्नाटक संगीतकार नहीं है वो है विष्णु दिगंबर पलुस्कर। विष्णु दिगंबर पलुस्कर नहीं है बच्चों।
भारत का सबसे प्राचीन संगीत यंत्र कौन सा? ये तो आप सभी को पता, बिना ऑप्शन बता देंगे कि वीणा है सबसे प्राचीन आपका वाद्य यंत्र, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। कौन सा एक सुशिर वाद्य है? सुशिर वाद्य है बताएंगे, आपके लिए नया हो सकता है, ध्यान से उत्तर दीजिएगा। सरोद है, नाद स्वरम है, तबला है या संतूर है? बताएंगे बच्चों कौन सा है जो सुशिर वाद्य है? तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, नाद स्वरम, यही आपका सुशिर वाद्य है। चित्रकला की बंगाल शैली का अग्रदूत कौन था? किसने बंगाल शैली का जो है निर्माण किया है? और ये आप सभी को पता है क्योंकि मैंने पढ़ाया है। नंदलाल बोस हैं, बी सी सान्याल हैं, यामिनी राय हैं और अवनींद्र नाथ ठाकुर हैं। तो आप सभी को पता है, हिस्ट्री में पढ़ाई हूँ, क्वेश्चन में सॉल्व कराई हूँ। अवनींद्र नाथ ठाकुर ने ही बंगाली चित्र शैली का विकास किया था और बहुत सारी चित्रकलाएं इन्होंने बनाई। आधुनिक भारत के में इन्होंने चित्रकला को बहुत ही जो है ऊंचाइयों पर ले जाने का काम किया। तानसेन सम्मान किस राज्य की सरकार ने शुरू किया था? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, बताएंगे तानसेन सम्मान किस राज्य की सरकार ने शुरू किया और बहुत कॉमन सेंस का है, यूपी, एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र। तो गुजरात महाराष्ट्र नहीं है, एमपी में जन्म हुआ था उनका और उत्तर प्रदेश में एक तरीके से कहिए कि दिल्ली में और आगरा के क्षेत्र में ये ज़्यादा रहे, अकबर के दरबार में आगरा, फतेहपुर सीकरी। तो ये मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू किया क्योंकि यहीं का इनका जन्म है ग्वालियर का। बी ऑप्शन सही बच्चों। बिरजू महाराज किस नृत्य शैली में ख्यात प्राप्त हैं? आज आपने कूट में ये सॉल्व किया है तो अब तो बिना ऑप्शन बता लेंगे। बिरजू महाराज जो जुड़े हुए हैं वो कथक से जुड़े हुए हैं, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, मल्लिका साराभाई निम्नलिखित में से किसके साथ जुड़ी हुई हैं? मल्लिका साराभाई किससे जुड़ी हैं? शास्त्रीय संगीत से, शास्त्रीय नृत्य से, समाज सेवा से, पर्यावरण रक्षा से। तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी सही है, नृत्य से जुड़ी हुई हैं मल्लिका साराभाई जुड़ी हुई हैं आपके नृत्य से। कला की राजस्थानी और पहाड़ी शैली किसके लिए प्रसिद्ध है? जो कला की राजस्थानी और पहाड़ी शैली है किसके लिए प्रसिद्ध है? एकदम कॉमन सेंस का बच्चों, आप सभी बता देंगे कि ये चित्रकला शैली है। चित्रकला है राजस्थानी शैली और आपकी पहाड़ी शैली। ये थे बच्चों आज के आपके 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है क्लास अच्छी लगी होगी। अच्छा लगा हो तो क्लास में समय से उपस्थित रहें, शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि क्लास कैसा लगा। आज के लिए इतना ही, thank.